देखिए ये हम अभी सेट 19 नंबर का सॉल्व करेंगे। 18 सेट हम पहले सॉल्व कर चुके हैं। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है क्या इंप्रूवमेंट आप वीडियो में चाहते हैं, और शेयर करना है। अभी हम कर रहे हैं सेट नंबर 19, टोटल 36 सेट हमें सॉल्व करने हैं। तो 19वां नंबर का सेट SSC 10+2 का हम सॉल्व कर रहे हैं, यानी CHSL का सॉल्व कर रहे हैं। और मैक्सिमम क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, मेरे हिसाब से 90% के आसपास क्वेश्चन रिपीट होते हैं। देखिए circle is circum, circumscribing by triangle whose side are 30 centimetre. तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि एक सर्कल दिया हुआ है और राइट एंगल दिया हुआ है सर्कल के अंदर, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है circumscribing a triangle whose side are 30, 40 and 50। मतलब उसके अंदर सर्कल के अंदर जो सर्कल है उसकी सर्कल के अंदर जो ट्रायंगल है उसकी साइड दे रखी है। जैसे सर्कल है इसके अंदर एक ट्रायंगल है, उसकी साइड दे रखी है 30, 40, 50, मतलब 3, 4 और 5 मान लेते हैं हम, 30, 40, 50, मतलब 3 4 5 के रेशो में होगी, मतलब ये ट्रायंगल हो जाएगा समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज हो जाएगा, राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा उस हिसाब से। तो यहाँ पर 90 डिग्री कोण बनेगा, तभी तो यहाँ पर 5 बन पाएगा। तो ये पूछ रहा है find the circumference of the circle. तो circumference of the circle find करने के लिए पहले रेडियस निकालनी पड़ेगी। रेडियस क्या है हमारी इसमें, रेडियस हमारी इसमें है, अगर हम निकालें, देखिए ये 50 है, क्योंकि 90 डिग्री का कोण तो जो रहता है हमारा ये वाली वैल्यू है, ये 50 है, ये व्यास रहेगी, तभी 90 डिग्री कोण बनाना पड़ेगा, यानी आर की वैल्यू आ गई 25। अब टू पाई आर से हम सॉल्व कर लेते हैं, two into pi into R, R की वैल्यू 25, 25 दूनी 50 पाई, तो 50 पाई हमारी सरकमफ्रेंस आ जाएगी। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। अभी हम दूसरे क्वेश्चन पर आ जाते हैं। देखिए दूसरे क्वेश्चन में क्या है प्रोसेस, वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ये क्वेश्चन है, इसमें लार्जेस्ट वैल्यू बी का हमें रखना है ताकि ये 4 से डिवाइड हो सके। तो 4 से डिवाइड होने के लिए लार्जेस्ट वैल्यू रखना है, लास्ट के दो अंक की काफ़ी है, हमें एक्स वाई की ज़रूरत भी नहीं है। तो देखिए ऑप्शन से उठा के देख लेते हैं, 8 रखेंगे तो 4 का भाग नहीं जाएगा, तो 8 तो रख नहीं सकते। फिर 6 रख के देख लेते हैं, तो 76 में 4 का भाग जाता है, 4 एकम 4 3 9 19 बार, मतलब कि 6 हमारा आंसर हो जाएगा। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में टाइम एंड डिस्टेंस रिलेटेड क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं।
देखिए यहाँ पर दिया हुआ है Ankit went to Manali for river rafting, he rows a rate of <coughs> 12 kilometre per hour in still water. मतलब पानी अगर स्टिल है, स्थिर है, तो उससे रेट लिया जाता है 12 किलोमीटर पर आवर, यानी जो स्पीड है उसकी 12 किलोमीटर पर आवर है। To cover the same distance,
ऊपर से सब पानी आ रहा है नीचे। कहाँ बंद कर ले, कहाँ बंद कर ले? ये देखो ऊपर से सब पानी आ रहा है।
तो देखिए अगर उसको सेम डिस्टेंस कवर करना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर अगर सेम डिस्टेंस कवर करना है, it takes him twice as long, uh, to row up to row down the river, find the rate of flow of river. मतलब कि रिवर की जो रेट है वो यहाँ पर फाइंड करनी है, रिवर की जो स्पीड है वो फाइंड करनी है। और अगर उसको सेम डिस्टेंस कवर करना है तो उसको दुगना समय लगता है जितना वो गया है। मान लो इस, इस डायरेक्शन में गया है स्थिर पानी में, अगर इधर आता है तो डबल समय लगता है उसको, दुगना समय लगता है। मतलब इधर जाने में एक घंटा लगा है तो इधर जाने में उसको दो घंटा लगेगा। अब बारह की स्पीड से मान लेते हैं, तो देखिए गया बारह की स्पीड से है एक घंटे में, और आया दो घंटे लगेगा, मतलब छः की स्पीड से आया है, छः की स्पीड से आया है, गया बारह की स्पीड से, छः की स्पीड से आया है। <coughs> तो रिवर की स्पीड क्या होगी, तो उस हिसाब से हम देखें यहाँ पर डिस्टेंस तो हमारी सेम है, तो स्पीड डिस्टेंस क्या होता है, speed into time, speed into time. अब स्पीड क्या है हमारी, जैसे कि मान लेते हैं पहले आ, अगर डाउन स्ट्रीम में जा रहा है तो एक्स प्लस वाई स्पीड होगी, अप स्ट्रीम आ रहा है तो एक्स माइनस वाई स्पीड होगी। अभी हम मान लेते हैं कि एक्स की वैल्यू है वो बारह किलोमीटर पर आवर है और वाई की वैल्यू है वो हमें निकालनी है, क्योंकि बारह वाई की वैल्यू हमें पता नहीं है। तो एक हो जाएगा एक्स प्लस वाई, मतलब डाउन स्ट्रीम में, डाउन स्ट्रीम में एक घंटा लग रहा है, मतलब बारह प्लस वाई इंटू वन, ठीक है, प्लस या इक्वल टू, क्योंकि डिस्टेंस तो सेम रहेगी। दूसरी बार क्या है, स्पीड तो एक्स की तो रहेगी बारह ही, लेकिन डाउन स्ट्रीम में क्या हो जाएगी ये बारह माइनस बाई, लेकिन यहाँ पर लग रहा है दो घंटे, तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा बारह प्लस बाई, इधर हो जाएगा चौबीस माइनस टू वाई। तो देखिए तीन वाई की वैल्यू आ जाएगी बारह, तो बाई का वैल्यू आ जाएगा चार। बाई मतलब क्या है, जो रिवर की स्पीड है, मतलब चार किलोमीटर पर आवर रिवर की स्पीड आ जाएगी। तो ऐसे हम सॉल्व कर लेंगे इस क्वेश्चन को। अभी आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है हमसे, देखिए पी इन्वेस्ट कर रहा है, मतलब पी रुपये इन्वेस्ट किया जाता है पाँच परसेंट सिंपल इंटरेस्ट की दर से, और टी साल बाद में इंटरेस्ट जो है बयासी रुपये कमाया जाता है। अगर ये अमाउंट है नौ सौ दो रुपये हो जाता है तो टी की वैल्यू क्या है, मतलब कितने साल के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो प्रिंसिपल अमाउंट है पी की वैल्यू वो क्या आएगी। यहाँ पर वो बोल रहा है कि नौ सौ दो रुपये हो जाता है, वो अमाउंट जो है नौ सौ दो रुपये हो जाता है, और इंटरेस्ट उसको मिलता है तीन साल में, टी ईयर में बयासी रुपये, तो बयासी माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट आ जाएगा आठ सौ बीस रुपये। अब आठ सौ बीस रुपये पर बयासी रुपये ब्याज मिल रहा है कितने साल के लिए, मूलधन आठ सौ बीस इंटू दर पाँच परसेंट इंटू समय टी बटे सौ, तो इससे क्या हो जाएगा, आठ सौ बीस से आठ सौ बीस कट जाएगा दस, मतलब टी की वैल्यू आ जाएगी दो साल, तो टी का मतलब दो साल आ जाएगा, तो दो हमारा आंसर हो जाएगा। अभी बार ग्राफ वाला क्वेश्चन है एक, तो देखिए यहाँ पर रेशियो पूछा है सैलरी जे और सैलरी एम, जे की सैलरी क्या है और एम की सैलरी क्या है, तो पिचहत्तर और सौ का रेशियो क्या होगा, पच्चीस से तीन अनुपात चार हो जाएगा, तो तीन अनुपात चार हमारा आंसर हो जाएगा। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, यहाँ पर भी वही रेशियो पूछा है, what is the ratio of total mark obtained by X in all subject, X के द्वारा ऑल सब्जेक्ट में। तो एक्स हमारा ये डार्क वाला एरिया है एक सौ बीस, एक सौ साठ, मतलब सौ, दो सौ, चार सौ, छः सौ, छः सौ के बाद में आठ सौ, आठ सौ तो ये हो गया, फिर बीस चालीस साठ, साठ चालीस सौ, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, मतलब नौ सौ अस्सी हो गया एक तरफ तो। और total mark obtained by Y, Y के हम देखें, देखिए दो सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ और छः सौ और छः सौ हो गया, छः सौ तो ये हो जाएंगे, और अस्सी अस्सी साठ, एक सौ साठ, एक सौ साठ और चालीस दो सौ, दो सौ साठ, तीन सौ चालीस, चार सौ, मतलब एक हज़ार हो जाएगा। अब रेशियो हमें निकालना है, तो ये सौ है, ये नाइन्टी एट है, तो इसको काट लेते हैं, फोर्टी नाइन और फिफ्टी आ जाएगा, फोर्टी नाइन अनुपात फिफ्टी हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये क्वेश्चन है परसेंटेज डिस्काउंट से।
तो इसको हम सॉल्व करें तो क्या वैल्यू हमारे पास आएगी। देखिए, after giving ten percent discount on an article there is still a profit of दस परसेंट, मतलब कि दस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद भी प्रॉफिट दस परसेंट हो रहा है। तो what will be the profit percentage when no discount is given. अगर हम डिस्काउंट नहीं देते हैं तो प्रॉफिट क्या होगा, तो प्रॉफिट तो ज़्यादा ही होगा दस से, तो, तो दस से तो ज़्यादा ही सारे ऑप्शन। देखिए पहले दस रुपये डिस्काउंट दे रहा है, वो दस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, दस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है मतलब एक सौ दस में बेच रहा है सौ रुपये की चीज़, मतलब दस रुपये की चीज़ को ग्यारह रुपये में बेच रहा है। यहाँ पर हो गया कॉस्ट प्राइस और यहाँ पर हो गया सेलिंग प्राइस, ये पहली कंडीशन होगी। इधर हम देख लेते हैं मार्क प्राइस और इधर देख लेते हैं सेलिंग प्राइस। मान लीजिए मार्क प्राइस जो है वो डिस्काउंट ना देता, अगर वो दस परसेंट डिस्काउंट नहीं देता, यहाँ पर दे रहा है what is profit if there is no discount is given, अगर वो डिस्काउंट नहीं देता तो सौ रुपये की चीज़ है, डिस्काउंट दिया तो नब्बे रुपये में बेचना पड़ेगा, मतलब दस अनुपात नौ हो जाएगा। ठीक है, अगर डिस्काउंट दिया और डिस्काउंट नहीं दिया तो ये वैल्यू हो रही है दस परसेंट प्रॉफिट के हिसाब से, और डिस्काउंट दिया तो ये हो रही है वैल्यू। तो देखिए सेलिंग प्राइस क्या हो रही है यहाँ पर अलग अलग आ रही है, सेम आनी चाहिए तो इसको ग्यारह से, इसको नौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं और इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं। नौ से करेंगे तो ये हो जाएगा नब्बे और निन्यानवे, इधर हम देखें नब्बे और निन्यानवे हो जाएगा। ठीक है, अभी हम देखें कि कॉस्ट प्राइस क्या है हमारी नब्बे और सेलिंग प्राइस क्या आ रही है हमारी ग्यारह से हम देखें आ, ये हो रही है एक सौ दस मार्क प्राइस, ये हो रही है ग्यारह एक सौ दस और निन्यानवे, मतलब मार्क प्राइस ये है और कॉस्ट प्राइस ये है। अगर डिस्काउंट हम नहीं देते, डिस्काउंट नहीं देते, देखिए नौ की वैल्यू ग्यारह, नौ के रुपये की चीज़ ग्यारह रुपये में बिक रही है मार्क प्राइस पे, डिस्काउंट हम कुछ नहीं दे रहे, मार्क प्राइस पे दे देते पूरा चीज़, तो दो रुपये का फ़ायदा होता, नौ कॉस्ट प्राइस हो जाएगी इंटू हंड्रेड कर दें तो ये वैल्यू आ जाएगी दो सौ बटे नौ, दो सौ बटे नौ मतलब कि एक तरीके से हम कह सकते हैं बाईस पॉइंट बाईस परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा। या इसको ऐसे भी हम याद रख सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए सौ मान लीजिए कॉस्ट प्राइस, ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए कॉस्ट प्राइस, अगर वो दस रुपये का डिस्काउंट दिया आर्टिकल पर, मतलब कि मार्क प्राइस मान लेते हैं सौ, दस रुपये का डिस्काउंट दिया मतलब नब्बे रुपये दिया, तो इस नब्बे रुपये पे भी उसको दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब यहाँ पे कोई एक्स वैल्यू रहेगी उसका एक सौ दस परसेंट है, नब्बे आ रहा है। तो what with profit is no discount is given, अगर डिस्काउंट नहीं देते तो क्या होगा, वही मार्क प्राइस पे देनी पड़ेगी, मतलब कॉस्ट प्राइस हमें निकालनी पड़ेगी इसमें।
तो ऐसे ही आएगा हमारे वैल्यू 22.2 परसेंट। ठीक है, अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। देखिए ओ टी पी ये आदमी है, ओ है, टी है, पी है, ये तीन घंटे में काम कर देता है, ये चार घंटे में काम कर देता है, छः घंटे में काम कर देता है। They are working together then how much time they finish the work. अगर एक साथ काम करें तो देखिए तीन चार छः का एलसीएम कितना है, बारह आ जाएगा, इसका कैपेसिटी चार, इसका कैपेसिटी तीन, इसका कैपेसिटी दो, सात दो नौ, मतलब कि बारह में नौ का भाग दे देंगे, बारह में नौ का भाग दे देंगे मतलब तीन से काट देंगे चार बटे तीन, मतलब एक घंटा बीस मिनट, तो एक घंटा बीस मिनट हमारा आंसर आ जाएगा। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, देखिए इसमें क्या करना है हमें, इसमें क्वेश्चन देखना है, पढ़ना है हमें क्या पूछ रहा है। Difference between the export from company A and company B, वो मैक्सिमम कौन सी सिचुएशन में है। देखिए यहाँ पर हम डिफरेंस देखें सत्तर का डिफरेंस है, यहाँ पर देखें पचास का डिफरेंस है, यहाँ पर बीस का डिफरेंस है, यहाँ पर चालीस का डिफरेंस है और यहाँ पर पचास का डिफरेंस है। तो यहाँ पर सत्तर का डिफरेंस है, मतलब 2014 में सबसे ज़्यादा डिफरेंस है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अभी हमें ये क्वेश्चन है जो कि नॉर्मल सॉल्व करना है हमें, तो नॉर्मल सॉल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए पहले भाग हम सॉल्व करते हैं, तो ये आ जाएगा, यहाँ पर नौ आ जाएगा और यहाँ पर दो आ जाएगा, और कुछ और फिर मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करना है, तो बत्तीस प्लस बारह नब्बे एक सौ आठ, फिर यहाँ पर प्लस चार और यहाँ पर छः हो जाएगा, तो छः चार दस, दस मतलब एक सौ अठारह, एक सौ अठारह और बत्तीस कितना हो गया, ये तो ज़्यादा हो रहा है, दस की मतलब एक वन फिफ्टी हो रहा है, वन फिफ्टी तो आंसर में नहीं है, कुछ ना कुछ तो गलती हुई है। आ, ये देखिए माइनस के छः है, माइनस के छः है ये, तो एक सौ बत्तीस, एक सौ चालीस, एक सौ चौवालीस में छः जाएगा तो एक सौ अड़तीस आंसर आ जाएगा, एक सौ अड़तीस हमारा आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं, ये क्वेश्चन है, अभी इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए पी क्यू की वैल्यू पूछी है, P square plus Q square पच्चीस दे रखा है, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं directly. P square plus Q square plus two P Q equal to forty nine, क्योंकि इसका स्क्वायर फोर्टी नाइन हो जाएगा। अभी हमें ये भी दे रखा है पच्चीस, तो पच्चीस प्लस टू पी क्यू इसकी वैल्यू फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन में ट्वेंटी फाइव घटा देंगे तो क्या आ जाएगा चार ट्वेंटी फोर, तो पी क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बारह आ जाएगी, तो बारह हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे पास।
क्यूबॉइड से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब इसमें हमें क्या करना है, नंबर ऑफ क्यूब, छोटे क्यूब हैं, बड़े क्यूब से निकालना होगा तो वो हम निकाल लेंगे। देखिए हाउ मैनी ब्रिक्स आर मेजरिंग, देखिए 25 सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर, और ये यहाँ पर रखिए 8 मीटर लॉन्ग, 5 मीटर हाइट और 22.5 सेंटीमीटर थिक। ये हमें बॉल बनानी है, तो इतनी ये इस ब्रिक्स की साइज़ है, मतलब ईंट की साइज़ है, तो कितनी ईंटों की जरूरत पड़ेगी, तो इसमें हम भाग देंगे इसका, क्योंकि बॉल, बॉल बड़ी है तो 800 मीटर है तो सेंटीमीटर में, क्योंकि ये सेंटीमीटर में सारा, 5 है तो 500 सेंटीमीटर, और ये सेंटीमीटर में पहले से दिया हुआ है, तो ध्यान रखना है सेंटीमीटर में दिया हुआ है, इसको सेंटीमीटर में रहने देना है। <coughs> 22.5, और यहाँ पर इसका भाग देंगे 25, 12.5 और 16। तो देखिए 16 पंजे 80, 50 बार कटेगा, 25 दूनी 50, 2 बार कटेगा, ठीक है। और कुछ है क्या इसमें? आ, 25 से काट दे, 125 चौके, ये 4 बार कटेगा, 500, आठ इंटू बाईस पॉइंट पाँच कर देंगे, बाईस पॉइंट पाँच इंटू आठ, आठ पाँच चालीस, हासिल लगी चार, आठ दूनी सोलह, चार बीस, हासिल लगी दो, आठ दूनी सोलह, दो अट्ठारह, अट्ठारह सौ हमारा पास आंसर आ रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है वो, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है, देखिए यहाँ पर total expenditure of all companies is how much percent less than the total saving. तो टोटल सेविंग हमें कैलकुलेट कर लेना है। टोटल सेविंग हम कैलकुलेट करेंगे, नौ चार तेरह, तेरह सात, आ, बीस, चौबीस, उनतीस, उनतीस सौ। एक्सपेंडिचर हम देखें, ग्यारह तीन चौदह, चार अठारह, अठारह पाँच तेईस, तेईस और दो पच्चीस सौ, मतलब एक्सपेंडिचर सेविंग। तो सेविंग में इतना है पच-, 2900, एक्सपेंडिचर 2500, दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं कितना लेस देन है, तो लेस देन कितना 400, कितने पर 2900 पर, इंटू हंड्रेड कर देंगे, इससे कट जाएगा। और इसको हम सॉल्व करेंगे तो 29 का भाग देंगे, एक बार जाएगा, उनतीस एक उनतीस ग्यारह बचेगा, फिर 29 का भाग देंगे तीन चार बार जाएगा कि तीन बार जाएगा, तीन बार जाएगा, चार बार तो नहीं जाएगा, थर्टीन पॉइंट कुछ आएगा, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 14 नंबर क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, वैल्यू देखते हैं।
यहाँ पर पूछा है if the price of an apple is reduce by thirty percent, अगर प्राइस थर्टी परसेंट रिड्यूस जाती है, मतलब कि तीन बट तीस बटे सौ, मतलब तीन बटे दस, मतलब दस जो रेट है वो सात बन जाती है, पहले सात दस थी वो सात बन जाती है। It enable the customer to buy five more apple for one forty, मतलब एक सौ चालीस में पाँच सेब है वो ज़्यादा खरीद सकता है। किसकी वजह से? क्योंकि ये प्राइस है वो रिड्यूस हो गई थर्टी परसेंट की, तो इसका मतलब दस की जो प्राइस थी वो सात हो गई है, तो क्वांटिटी क्या है उसने रिवर्स कर दी, मतलब डिफरेंस कितने का आ रहा है, दस की क्वांटिटी है अभी सात, मतलब तीन का रिड्यूज हुआ है, तीन का रिड्यूज होने की वजह से वो पाँच एप्पल ज़्यादा खरीद सकता है। ठीक है, मतलब एक रिड्यूज होता, एक वैल्यू अगर रिड्यूज होती, एक रुपये रिड्यूज होती, मतलब एक परसेंट रिड्यूज होता है एक तरीके से हम कह सकते हैं, एक परसेंट रिड्यूज होता तो वो पाँच बटे तीन एप्पल ज़्यादा खरीद लेता। ठीक है, अभी अभी उसको क्या करना है, five find the reduce rate of apple. अब एप्पल की रेट रिड्यूस कितनी हुई है, देखिए तीन रिड्यूस हो गई है यहाँ पर। यहाँ पर पहले रेट थी वो दस की जगह सात आ गया है, तो दस की रेट निकाल लेते हैं। दस की रेट ये एक एक रिड्यूस होता है तो मान लो दस रिड्यूस, दस से रिड्यूस हुआ है तो रिड्यूस रेट निकालनी है, तो पहले दस का निकालना पड़ेगा, दस इंटू पाँच बटे तीन मतलब पचास बटे तीन आ जाएगी वैल्यू। पचास बटे तीन एप्पल वो ज़्यादा खरीद सकता है रिड्यूस होने पर एक सौ चालीस रुपये में। ठीक है, तो एक एप्पल की रेट क्या हो जाएगी यहाँ पर एक सौ चालीस इंटू तीन बटे पाँच, पाँच दूनी दस, आठ, इतना आ जाएगा, बयालीस बटे पाँच, पचास बटे तीन, एक सौ चालीस बटे पचास बटे तीन, बयालीस बटे पाँच, मतलब आठ पॉइंट पाँच कुछ आ जाएगा, आठ पॉइंट चार। ये रिड्यूज है रेट, एप्पल की जो रिड्यूज रेट है, मतलब पहले एप्पल जो आ रहा था उससे कम आ जाएगा, मतलब दस रुपये का जो एप्पल आ रहा था वो अभी एट पॉइंट फोर में आ जाएगा, इस तरीके से हम कह सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे हम रिड्यूज रेट निकाल लेंगे, एप्पल की जो रिड्यूज रेट है वो हम निकाल लेंगे। दूसरा तरीका हम देख लेते हैं इसमें क्या है।
देखिए थोड़ा सा डिटेल में और समझा देता हूँ मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा। तो देखिए तीस परसेंट सबसे पहले घटाई है, रेट जो है उसने दस रुपये से सात रुपये कर दी है, दस रुपये रेट थी उससे उसने सात कर दी है। तो देखिए दस रुपये से सात कर दी तो क्वांटिटी, ये तो प्राइस है, तो सेम पैसे में क्वांटिटी है वो ज़्यादा आ जाएगी, क्वांटिटी मतलब कि उल्टी हो जाएगी क्वांटिटी, क्वांटिटी सात से दस आ जाएगी, मतलब सात रुपये में दस आ जाएगी। तो ये देखिए तीन का डिफरेंस आ रहा है क्वांटिटी में, और लेकिन क्वेश्चन में दे रहा है कि वो पाँच ज़्यादा ले सकता है, तीन की वैल्यू पाँच एप्पल के इक्वल है। तो देखिए रिड्यूस रेट पूछी है एप्पल की, तो तीन का पाँच हो रहा है, तो एक का निकाल सकते हैं, एक की वैल्यू निकाल दिया फाइव बटे थ्री, तो घटी हुई प्राइस एक, ये एक की वैल्यू पाँच बटे तीन आ गई है। तो घटी हुई क्वांटिटी में कितना हम एप्पल ला रहे हैं, जैसे कि जो रेट है हमारी सात है, सात का हम दस एप्पल ला रहे हैं, एक एप्पल का ये पाँच बटे तीन आ गया, तो दस का क्या हो जाएगा, दस इंटू पाँच बटे तीन, ठीक है। और ये कितने रुपये में आ रहे हैं, एक सौ चालीस रुपये में आ रहे हैं, तो उस हिसाब से वैल्यू आ जाएगी हमारी। अब एक सौ चालीस डिवाइड बाई पचास बटे तीन, पचास तीन ऊपर चला जाएगा, और इस तरीके से हम निकाल लेंगे तो एट पॉइंट फोर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है। देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, ratio of price of A and B is five अनुपात नौ, ए और बी की प्राइस का रेशियो है वो पाँच अनुपात नौ है, और सी और डी का चौबीस और तेरह है, सी और डी का चौबीस और तेरह है। The price of C is पंद्रह सौ, सी की प्राइस है पंद्रह सौ दे रखी है। तो पहले तो हमें प्राइस का कुछ लॉजिक यहाँ पर नहीं लगाना है, सिर्फ रेशियो देखना है। सी की प्राइस है पंद्रह सौ more than the price of B, मतलब बी की प्राइस से सी की प्राइस पंद्रह सौ ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम देखें ये बेच एक्चुअल में कितना ज़्यादा है, एक्चुअल में नौ की वैल्यू यहाँ पर हम देखें पंद्रह ज़्यादा है, पंद्रह ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है ये, दस एक चौदह पंद्रह ज़्यादा है, मतलब कि पंद्रह की वैल्यू पंद्रह सौ दे रखी है, मतलब एक की वैल्यू पाँच सौ दे रखी है, एक की वैल्यू सौ दे रखी है तो ये तेरह सौ आ जाएगी। यहाँ पर पूछ रहा है the price of D is तेरह सौ, डी की प्राइस तेरह सौ दे रखी है, मतलब एक की वैल्यू सौ है। तो find the price of A, तो ए की वैल्यू पाँच सौ आ जाएगी, सौ से मल्टीप्लाई करना है सबको। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है और नेक्स्ट क्वेश्चन को कैसे हम सॉल्व करेंगे, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका हमारे पास यही है कि एक ट्रायंगल दे रखा है पी क्यू आर, पी जो एंगल है वो 88 डिग्री है, पी क्यू आर एक ट्रायंगल है इस तरीके से पी क्यू आर। अभी पी जो एंगल दे रखा है वो 88 डिग्री दे रखा है। P Q and P R produce two point S and T respectively. तो ये पी क्यू है वो एस पॉइंट प्रोड्यूस करता है और पी आर है वो टी पॉइंट प्रोड्यूस करता है। If the bisector of angle S Q R, इसका बाइसेक्टर और इसका बाइसेक्टर वो ओ पॉइंट पर मिलते हैं, तो ये इस एंगल की वैल्यू हमें निकालनी है। तो इस एंगल की वैल्यू क्या होती है, 90 minus theta by two, 90 minus theta by two. और ये थीटा क्या है, ये वाला वैल्यू, मतलब 90 माइनस 88 बाई टू मतलब 44 माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, अब 56 आ जाएगा वैल्यू। 90 में से 88 बाई टू फोर्टी फोर माइनस कर देंगे तो 56 आ जाएगा। तो देखिए 90 में से 44 अगर माइनस कर दें, 88 by two theta by two forty four, तो फिर 44 आएगा, फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स एंगल आ जाएगा, 46 हमारा आंसर हो जाएगा, 56 नहीं होगा, 46 होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, थोड़ा सा देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन दे रखा है sine x minus y equal to one by two, cos x plus y equal to one by two. तो वैल्यू हमें निकालनी है sine x cos x plus sine square x plus cos square cos की पावर थ्री एक्स सेक एक्स, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, एक्स माइनस वाई ये वन बाई टू दे रखा, मतलब एक्स माइनस वाई की वैल्यू थर्टी डिग्री आ गई, क्योंकि साइन तीस का मान होता है वन बटे दो। यहाँ पर हम देखें कॉस साठ का मान होता है एक्स प्लस वाई की वैल्यू साठ आ गई है, क्योंकि कॉस साठ का मान होता है वन बटे दो। अभी हमें एक्स और वाई की वैल्यू हम निकाल सकते हैं यहाँ से, दोनों को जोड़ें अगर तो टू एक्स की वैल्यू है, एक्स की वैल्यू पैंतालीस डिग्री आ जाएगी, और वाई की वैल्यू अगर हम निकालें तो पैंतालीस इधर वाई चला जाएगा, वाई की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह डिग्री, पंद्रह। अभी यहाँ पर हम रख सकते हैं सामान जो भी जगह है उस पर रख सकते हैं। देखिए वाई की वैल्यू पंद्रह आ गई है, sine x cos x, x की वैल्यू हमारे पास पैंतालीस डिग्री है तो मतलब वन बटे रूट टू, कॉस एक्स वन बटे root two plus two sine x मतलब वन बटे रूट टू का स्क्वायर तो वन बटे टू हो जाएगा, प्लस कॉस की पावर थ्री एक्स मतलब वन बटे रूट टू की पावर थ्री तो वन बटे टू रूट टू हो जाएगा, और सेक एक्स, सेक एक्स मतलब सेक पैंतालीस का मान, तो सेक पैंतालीस का मान क्या होता है अंडर रूट टू, तो ये अंडर रूट टू से अंडर रूट टू कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा और ये वन बाई टू हो जाएगा, वन बाई टू प्लस यहाँ पर हम देखें one plus one by two, मतलब ये आधा आधा एक, एक एक दो, तो दो आंसर आ जाएगा हमारा। नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, जैसे कि रेशियो दे रखे हैं एंगल्स के वन टू सिक्स, तो देखिए वन एट्टी डिग्री होता है तीनों एंगल का योग, ये नौ की वैल्यू दे रखी है एक सौ अस्सी, तो मतलब एक की वैल्यू कितनी आ गई बीस, एक की वैल्यू बीस मतलब सबसे छोटा एंगल कौन सा होगा बीस डिग्री, तो बीस डिग्री हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, देखिए ये एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो हमें पता होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में हमें ट्रिक है वो, वो लगानी है हमें एक तरीके से, बाकी तो आप कर ही सकते हैं क्वेश्चन, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दिया हुआ है साठ चेयर हैं, ये चौबीस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये में आती है। Then how many chair must be sold for चौबीस हज़ार पाँच सौ साठ टू अर्न प्रॉफिट ऑफ बीस परसेंट, मतलब बीस परसेंट प्रॉफिट अगर हमें कमाना है तो हमें कितनी चेयर बेचनी पड़ेगी चौबीस हज़ार पाँच सौ साठ में, जबकि चौबीस हज़ार पाँच सौ साठ में हमने साठ चेयर खरीदी हैं। तो क्या ट्रिक है, तो देखिए अमाउंट हमें ऊपर लिखना है, शॉर्ट ट्रिक क्या है इसमें, अमाउंट हमें ऊपर लिखना है, अमाउंट लिखते हैं ऊपर। तो देखिए अगर एक रुपये में मान लो चार चीज़ बेचते हैं, मान लो एग्जाम्पल के लेते हैं, एक रुपये में चार चीज़ बेचते हैं, बीस परसेंट प्रॉफिट आ रहा मतलब एक सौ बीस, ठीक है। तो एक रुपये में कितने बेचें ताकि हमें एक सौ दस परसेंट प्रॉफिट हो, इस तरीके से हो सकता है। एक रुपये में कितने बेचें ताकि एक सौ दस, दस परसेंट प्रॉफिट हो, इस तरीके से रहेगा। तो इसी का लॉजिक हम यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए चौबीस पाँच सौ साठ तो ऊपर है, तो देखिए साठ शेयर खरीद रहे हैं, प्रॉफिट यहाँ पर ले रहा है, प्रॉफिट यहाँ पर कुछ नहीं लिया है, चौबीस पाँच सौ साठ, साठ शेयर है।
प्रॉफिट यहाँ पर कुछ है नहीं है तो हंड्रेड रख देते हैं, इक्वल टू चौबीस पाँच सौ साठ। कितनी बेचना है, एक्स बेचेगा और यहाँ पर बीस परसेंट का प्रॉफिट मतलब एक सौ बीस आ जाएगा। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, ऊपर वाला पोर्शन तो कट ही जाएगा और यहाँ पर भी हम काट सकते हैं, इसको इससे काट सकते हैं, बारह पंजे साठ, मतलब पचास आ रहा है वैल्यू, एक्स की वैल्यू पचास आ रही है, पचास हमारा आंसर हो जाएगा। तो हमें पचास चेयर है वो बेचनी पड़ेगी ताकि बीस परसेंट ऑफ प्रॉफिट कमा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, वैल्यू है सिंपल, तो वैल्यू तो हम निकाल ही सकते हैं। साइन पैंतालीस का मान वन बटे रूट टू यानी वन प्लस वन बटे टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one minus one by two, तो ये तो आधा हो गया मतलब वन बाई टू हो गया, ये थ्री बाई टू हो गया, तो वन बाई टू में टू पर चला जाएगा, मतलब थ्री आंसर आ जाएगा। ठीक है, अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखिए तो देखिए इस कॉन्सेप्ट पर बहुत सारे क्वेश्चन आ गए हैं। देखिए ये प्लस है तो हमें माइनस करना होगा, A square plus one by A square हमें फाइंड करना पहले तो। तो इससे क्या हो जाएगा, वन नाइन्टी टू अंडर रूट में हो जाएगा one ninety four minus two, यानी वन नाइन्टी टू, वन नाइन्टी ये प्लस है तो प्लस ही रखेंगे हमें, one ninety four plus two, तो ये चौदह का आ जाएगा। ठीक है, चौदह आ जाएगी वैल्यू। अब इससे भी हमें निकालना है A plus one by A, तो फिर हम क्या करेंगे, अंडर रूट चौदह प्लस दो करेंगे, मतलब सोलह, मतलब चार आ जाएगा, ये वैल्यू चार आ जाएगी। अब इससे हमें ये निकालना है तो क्या करते हैं, चार की पावर तीन प्लस थ्री इंटू चार, तो चार की पावर तीन कितना होता है, सिक्सटी फोर और बारह, तो ये क्या आ जाएगा, फिफ्टी टू आ जाएगा, फिफ्टी टू हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट पर बेस बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो हमारे S S C tenth plus two में पूछे गए हैं, बहुत सारे प्रीवियस पेपर में पूछा गया है। देखिए अभी नेक्स्ट को देखते हैं, ये साइन पैंतालीस है, ये साइन पचपन है, तो इसको हम लिख सकते हैं कॉस पैंतीस, कॉस स्क्वायर पैंतीस, sine square theta plus cos square theta one होता है, मतलब चार बटे तीन हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एक्स की वैल्यू पूछी है यहाँ पर, तो एक्स की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, ऑप्शन से भी हम कर सकते हैं एक्स की वैल्यू। देखिए ये जीरो कब हो सकता है, एक रखेंगे तो जीरो होने की संभावना नहीं है, बत्तीस रखेंगे तो भी जीरो होने की संभावना नहीं है, माइनस बत्तीस रखेंगे तो भी जीरो की संभावना नहीं है, जीरो रखना पड़ेगा तभी जीरो हो सकता है ये, तो जीरो हमारा आंसर हो जाएगा। तो वैल्यू पुटिंग से भी कुछ क्वेश्चन है हम कर लेते हैं। अभी आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आइसो स्केल्स ट्रायंगल है, मतलब कि समद्विबाहु त्रिभुज है, A B C, B C है वो अनइक्वल है, A B C, B C unequal है, बाकी ये दोनों बराबर हैं, ठीक है। And line A D is the median drawn from the vertex A, A D एक लाइन खींची जाती है, तो यहाँ पर जो समान रहेंगी लंबाई। If the length of A C is पाँच, ए सी की लेंथ पाँच दे रखी है तो ये भी पाँच रहेगी। The length of median is चार, ये चार दे रखी है, अगर ये पाँच है ये चार है तो तीन रहेगी, तो ये भी तीन रहेगी। तो इसकी पूछिए बी सी की लेंथ, तो बी सी की लेंथ छः हो जाएगी, तो छः हमारा आंसर हो जाएगा। अभी आ जाते हैं लास्ट क्वेश्चन, तो लास्ट क्वेश्चन को सॉल्व करके ये हमारा शिफ्ट खत्म हो जाएगा और फिर अगला अगले वीडियो में हम नेक्स्ट शिफ्ट सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है average age of Ram, Rohan और सोहन ट्वेंटी थ्री ईयर है, तो मतलब कि उनका एज का योग क्या होगा, ए बी सी मान लेते हैं राम मोहन सोहन की जगह, तो सिक्सटी नाइन इनका एज का योग हो जाएगा। एवरेज एज ऑफ राम और रोहन वो दे रखी है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन दे रखी है, मतलब इन दोनों की योग का ए बी का योग क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन का double fifty four, fifty four हम माइनस कर देते हैं इसमें से तो चार आ जाएगा और आ, एक आ जाएगा चौदह आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, चौदह आ जाएगा, पाँच चौदह पंद्रह आ जाएगा। अब ये बोल रहा है कि पाँच साल पहले इसकी एक बच्चा कौन सा, राम, पाँच साल पहले मतलब पाँच माइनस कर देंगे, दस साल थी इसकी पाँच साल पहले। तो इस तरीके से हमने ये कंप्लीट शिफ्ट है सॉल्व कर ली है, उन्नीस नंबर की शिफ्ट। तो इस तरीके से हमें उन्नीस है या बीस है शिफ्ट, ये ये उन्नीस नंबर की शिफ्ट ही है, बीस नंबर की शिफ्ट नहीं है। पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस का शिफ्ट थ्री का सॉल्यूशन हमने देखा है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ बताइए हमें कमेंट में कि क्या इम्प्रूवमेंट करें हम वीडियो में, ताकि क्वालिटी है वीडियो की बस बढ़ सके, और क्या आप चाहते हैं, किस तरीके के सॉल्यूशन आप चाहते हैं वो हमें बताइए, हम उस तरीके के सॉल्यूशन आपके लिए प्रोवाइड करेंगे। तो धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पर कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि किसी भी वीडियो पर एक्टिविटी होती है तभी Youtube है उसको वीडियो को सर्च में देता है, यही एल्गोरिथम है Youtube की काम करती है। धन्यवाद।